हमने इस धारावाहिक की पिछली कड़ी में बताया था कि ईसवी 1765 में इलाहाबाद की संधि के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी ने मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को 26 लाख रुपए वार्षिक पेंशन देकर शासन के कार्य से लगभग मुक्त कर दिया। किंतु इलाहाबाद और कड़ा के सूबे अब भी मुगल बादशाह के अधिकार में थे तथा जमुना के आसपास की खालसा जागीरें अब भी बादशाह के अधिकार में थीं। कहने को तो यह शाह आलम की बादशाहत का अंत था, किंतु इस पेंशन से बादशाह का जीवन सुधर गया। कहाँ तो दाल रोटी के भी लाले थे और अवध के सूबेदार की मेहरबानी पर ज़िंदगी कट रही थी, किंतु अब हर साल 26 लाख रुपए हाथ में आने से बादशाह की शान शौकत और चमक दमक पहले की तरह लौट आई। बिना कोई युद्ध किए, बिना सल्तनत की परेशानियों में सिर खपाए, बिना वजीरों के झगड़ों में मगज पच्ची किए बादशाह मज़े से ज़िंदगी काट सकता था। इस संधि के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में दीवानी अधिकार प्राप्त हो गए। इन अधिकारों का उपयोग करके कंपनी के गवर्नर वारिन हेस्टिंग्स ने बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना की। इस व्यवस्था के अंतर्गत बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा में किसानों से भू राजस्व की वसूली ईस्ट इंडिया कंपनी करती थी, जबकि नागरिक प्रशासन के लिए बादशाह शाह आलम की तरफ़ से बंगाल के नवाब को नियुक्त किया गया था। बंगाल के नवाब की नियुक्ति केवल दिखावटी और कोरी कागज़ी कार्रवाई थी। कंपनी बंगाल, बिहार, उड़ीसा एवं अवध की वास्तविक स्वामिनी बन चुकी थी और अपनी मनमर्जी से भारतीयों का शोषण करने लगी थी। ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल के दीवानी अधिकार देने के बदले में ही बादशाह को 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन दी गई थी। इस काल में Agra का लाल किला Bharatpur के जाटों के अधिकार में था, किंतु दिल्ली का लाल किला अब भी मुगल बादशाह की संपत्ति था, क्योंकि अंग्रेज़ों ने मुगल बादशाह से दिल्ली का लाल किला नहीं छीना था। इसे एक विडंबना ही समझा जाना चाहिए कि दिल्ली के लाल किले में बादशाह के वज़ीर और मीर बख्शी बादशाह की सल्तनत चला रहे थे, किंतु वे बादशाह शाह आलम को लाल किले में नहीं घुसने देते थे। इस कारण शाह आलम छह वर्ष तक अवध के नवाब शुजाउद्दौला के संरक्षण में इलाहाबाद के किले में निवास करता रहा। इस दौरान शाह आलम का पुत्र मिर्ज़ा जवान बख्त भी नजीबुद्दौला के साथ दिल्ली में था। इस अवधि में दिल्ली नगर का शासन ये दोनों मिलकर चला रहे थे।
बादशाह के भाग्य से ईस्वी 1770 में नजीबुद्दौला की मृत्यु हो गई। बादशाह शाह आलम द्वितीय ने इसे अपने लिए एक अवसर समझा और ईस्वी 1771 में शाह आलम ने Maratha सरदार महाजी शिंदे से एक समझौता किया। इस समझौते के अनुसार बादशाह ने इलाहाबाद और कड़ा के सूबे मराठों को सौंप दिए और इसके बदले में महाजी सिंधिया ने बादशाह शाह आलम को दिल्ली के लाल किले में पुनः प्रवेश दिलवा दिया तथा बादशाह के दरबार एवं हरम के खर्चे के रूप में उसे तेरह लाख रुपया वार्षिक पेंशन स्वीकृत की। बादशाह के अंग्रेज़ों का संरक्षण त्याग कर मराठों से संधि करते ही अंग्रेज़ों ने बादशाह की पेंशन बंद कर दी तथा अंग्रेज़ों ने कड़ा और इलाहाबाद के जो सूबे बादशाह की निजी जागीर में छोड़े थे, वे भी जब्त कर लिए। महाजी सिंधिया चाहकर भी अंग्रेज़ों से इन दोनों सूबों को वापस नहीं छीन सका। कुछ समय बाद महाजी सिंधिया ने बादशाह की पेंशन घटाकर केवल सत्रह हज़ार रुपये महीने कर दी। पहले अंग्रेज़ों की और बाद में मराठों की पेंशन के बंद होते ही बादशाह की शान शौकत और चमक दमक फिर से जाती रही। नौकरों और बांदियों को बादशाह की सेवा से पुनः हटा दिया गया और जीवन की पटरी फिर से दो जून की दाल रोटी पर लौट आई। किंतु बादशाह को संतोष था कि वह अपने पुरखों के बनाए हुए लाल किले में बैठा था और हिंदुस्तान का बादशाह था। ऐसा बादशाह जिसका हुक्म किसी पर नहीं चलता था, उसके पास एक भी सिपाही नहीं था, कोई कोष नहीं था और लाल किले को छोड़कर एक भी किला नहीं था। कहने को तो लाल किला अब भी लाल किला था, किंतु अब वह किसी बादशाह की राजधानी न होकर शाह आलम नामक एक आदमी का मकान बनकर रह गया था। अब मुगल बादशाह का कोई दरबार नहीं था। इस कारण मुगल दरबार की सदियों से चली आ रही दलबंदी भी स्वतः समाप्त हो गई थी, जिसके चलते कई मुगल बादशाहों के कत्ल हुए थे। ईसवी 1771 में जब शाह आलम द्वितीय पुनः लाल किले में लौटा, तब उसकी आयु 43 वर्ष हो चुकी थी। मुगल अमीरों, वजीरों और सूबेदारों द्वारा छोड़ दिए जाने के बाद अब ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी शाह आलम का साथ छोड़ दिया था, जिसके कारण वह मराठों की दया पर जीवित था। अब उसे मराठों से सत्रह हज़ार रुपये महीने की पेंशन मिलती थी। इस पेंशन से बादशाह रोटी खाता रहा और जीवित बना रहा। कोई भी लाल किले में घुसकर मुगल बादशाह को जीत सकता था। इसी दौरान ईरान से आए सफावी वंश के मिर्ज़ा नजफ खान ने बादशाह शाह आलम से संपर्क किया तथा उसने बादशाह के समक्ष एक मुगल सेना खड़ी करने का प्रस्ताव दिया।
बादशाह ने उसे सेना खड़ी करने की अनुमति दे दी। बंगाल के अपदस्थ सूबेदार मीर कासिम की सहायता से मिर्जा नजफ खां ने मुगल बादशाह के लिए एक छोटी सी मुगल सेना खड़ी कर ली। इस सेना को कुछ हाथी, घोड़े एवं बंदूकें भी मिल गईं, किंतु इस सेना का कोई महत्व अथवा शक्ति नहीं थी। यह सेना किसी से युद्ध नहीं कर सकती थी, न बादशाह को उसका खोया हुआ इकबाल वापस दिलवा सकती थी। ईसवी सत्रह सौ बहत्तर में मराठों ने नजीबुद्दौला के पुत्र जाबिता खां की जागीर रोहिलखंड पर आक्रमण किया तथा जाबिता खां को परास्त करके दिल्ली के निकट उसके अधीन चल रहे पत्थरगढ़ पर भी अधिकार कर लिया और पत्थरगढ़ में रखे विशाल खजाने को अपने कब्जे में ले लिया। रूहेलों ने मराठों की इस कार्रवाई के लिए मुगल बादशाह को जिम्मेदार माना और वे शाह आलम के शत्रु हो गए। अगली कड़ी में देखिए, सिखों ने लाल किले पर अधिकार कर लिया।